मेरे परिवार जनों, कॉंग्रेस कभी नेक नियत से काम नहीं कर सकती। दस साल पहले केंद्र सरकार में लाखों करोड के गोटा ले करके कॉंग्रेस ने काली कमाई से अपनी तीजोरी भर ली थी। लेकिन अब दस साल से कॉंग्रेस केंद्र सरकार में लही है, ऐसे मैं कॉंग्रेस की तीजोरी खाली हो रही है। और इसलिए जहां जहां राज्य मैं कॉंग्रेस की सरकार है, वहां के लोगों को ये कॉंग्रेस अपने राजनितिक स्वार्त के लिए गरीब से गरीब लोगों को लूट रही है। चतिजगर जैसे राज्य मैं से लूट चलाई जा रही है। यहां चतिजगर में भी कॉंग्रेस ने पिछले पांच साल यही किया है। और चतिजगर में कौन सा खेल चल रहा है। यहां के मुक्यमंति के बारे में कहा जाता है। तीस टके कक्का आपका काम पक्का। तीस टके कक्का आपका काम तीस टके कक्का आपका काम ऐसे तीस टके कक्का वाली कॉंग्रेस सरकार को अब आपको बहार का रास्ता दिखाना है दिखाओगे ना दिखाओगे ना दोनों हाथ उपर गड़ के बताईए ये तीस टका वाला कक्का जाएगा ना जाएगा ना साथियों 36 गड़ में अथा खनी संपदा है कोईला हो लोहा हो अब मुझे बताईए ये सम्मोधी प्रधानमत्री बना उसके बाद आया है क्या उसके पहले थाग नहीं था लेकिन कॉंग्रेस ने आपको कभी इसका लाब नहीं लेने दिया कि ये मोधी है जितने ताय किया कि 36 गड़ से जो खनीज निकलेगा उसका बड़ा हिस्सा इस इलाके में रहने वाले 36 गड़ के लोगों को भी मिलेगा जहां से निकलता है पहला हक उनका होगा मोधी ने डिस्ट्रीक मिनरल फंड बनाया आपके हक के हजारो करोड रुपिये यहां की सरकार को भेजे इस पैसे से आपके घर के पास अच्छी स्कूल बने कॉलेज बने अस्पताल बने लेकिन कॉंग्रेस के लोगों ने इस पैसे को भी लूट लिया कॉंग्रेस की सरकार जब प्रष्टाचार करती है तो सिरफ राज्य का नुकसान नहीं होता बलकि हर परिवार का भी नुकसान होता है आपके बच्चों के भविश को भी वो उजार देते हैं आपका कोईला है लेकिन आपको बिजली परियाप्त मिलती नहीं मुझे जानते हैं क्या है कॉंग्रेस के लोग आपके कोईले में भी कमिशन खा रहे हैं